इतना टेस्टी है कि आप पस्ता मैगी जो भी आप नास्ते में खाते हैं उसे आप भूल जाएंगे इतना बहतरिन ये वाला मेरा नास्ता बन करके रेडी हुआ है और बहुती टेस्टी है ये तो चलिए मैं आपको दिखाते हैं देखिए कितना बढ़िया ये मेरा नास्ता ब बहुती बहतरे नास्ता बनाने वाली हूं, बहुती लाजबाब, बहुत स्वार्दिष्ट ये नास्ता बनने वाला है, वो भी इतना कम सूजी में पुरे परिवार के लिए आपका नास्ता बन करके रेडी होगा, बहुत लाजबाब, तो इसके लिए हमें चाहिए, ये मेरी स पतलवाला हो तो उसे आप बिना पीसे ही बना सकते हैं यह देखिए मेरा यह सूजी एकदम फाइन बन चुका है एकदम पाउडर हो चुका है हमें ऐसा ही चाहिए अब हम एक बाउल में टांसफर कर लेंगे अब हम इस थोड़ा सा अध्रक और थोड़ा सा लासन और चार हरी म प्रिश का आप चाहे तो इसमें चिली फ्लेक्स भी डाल सकते हैं अगर आपको यह पेश्ट नहीं बनाना है तो और यह एक चमज बड़ाच मैदा है अगर आपके आपके पास इसके जगाह पे कॉंफलर है तो लेचक्ते हैं मेरे पास नहीं है तो हमने माइदा का यूच कि घुल कर पानी डाल देंगे, ताकि मेरा सुजी एक दम अच्छे से फूल जाए, अब इसमें स्वाध अनुशार नमक डालेंगे, आधा चमाच नमक है, छोटा चमाच है, इसमें कटा हुआ धन्या डालेंगे, बारिक कटा हुआ, एकदम फ्रेस धन्या है ये मेरा ताजा किजिएगा तब भी बढ़िया टेस्ट आएगा अब हम इसका गोल तयार करेंगे यह पहुती बढ़िया लाजबाब यह मेरा नास्ता है आप हमेशा की तरह मत सोचिएगा कि यह सूजी का जैसे अमी बना रहा है उस तरह के बनेगा नहीं कुछ हट के यह नास्ता है पहुती लाजबाब है यह नास्ता मेरा इस प्रिंग रोल तो बहुत लोग खाए होंगे आज सूजी रोल भी खागर के देखिएगा बहुत ही मस्त लगेगा इसे थोड़ा पतला रखना है अभी इस घोल को हम 5 मिनट के लिए रेस्ट पे रखेंगे ताकि मेरा जो सूजी है एकदम अच्छे से फूल जाए और बढ़िया एकदम इसमें घोल तयार हो जाए यह देखिए मेरा घोल को रेस्ट पे होते वह 5 मिनाट हो चुका है अभी थोड़ा सा गाड़ा है मेरा घोल तो इसमें थोड़ा पानी और डालेंगे और इसे अच्छी से फेटलेंगे अब यह थाली ले लिए हैं इस थाली में हमने हलका-हलका ओल लगा लिए हैं, ग्रीज कर लिए हैं, आप इस पे हम घोल को फैला लेंगे, थोड़ा-थोड़ा डालकर इस तरीके से हमें चारू तरफ फैला लेना है, देखिए रम बहतरीन मेरा यह फैल चुका है, अब हम इसे इस्टीम करने के लिए रख कर दिये हैं गरम हो चुका है। अब हम इसमें एक कटूरा रख दिये हैं अगर आपके पास स्टेंड हो तो उसे रख सकते हैं अब हम इस ठाली को इस पानी में रख दिनगे पांच मिनट के लिए। यह आक्दम 2 जादे हनाए थोड़ा मीडिएम ही धकन लगा करके पांच मीनट में यह मेरा स्टीम हो चुका है अब स्लो कर देंगे तो का दोगता है, टक मेर ओ निकॉल chess देंगे ऋफ्तक निकाले यह न gene के साथ नहीं तो हाथ जल जाएगा और इसे भी ढखकन लगा देते हैं पाच मिनट के लिए देखिए थोड़ा-थोड़ा ठंडा हो चुका है अब हम इसमें कट लगा लेंगे अब इसे थोड़ा और ठंडा होने देते हैं तब हम इसे फोल्ड करेंगे थोड़ा ठंडा हो चुका है अब हम इसे असानी से बहुत ईजी तरीके से फोल्ड हो जाता है यह देखिए कितना बहतरी मेरा यह रोल बन चुका है बहुत असानी से यह रोल बन जाता है सूजी रोल है और ठाने में बहुत ही टेस्टी यह देखिए अगर आपका यह रोल मोटा हो तो आप इसे दो पीस में कर सकते हैं ताकि पतला पतला रोल बने एकदम से ठंडा नहीं होने दिजिएगा नहीं तो रोल चिपकेगा नहीं देखिए इस तरीके से देखिए कितना बैतरीन इसका रोल बन चुका है पतला पतला रोल बनाना हो तो इसे दो-तीन टुकडों में कर दे तो यह देखिए मेरा बढ़िया साु स्प्रिंग रोल बन चुका है यह है सूजी रोल इतना सारा बनखर के रेडी हुआ है उतना सुजी में अब हम इसमें तड़का लगा देते हैं लाटेंगे दो चमच तेल डाले हैं जादे तेल का जरूरत नहीं है तेल अच्छ से गरन हो जाए आप एक छोटा चमच सरसो काली वाली राई है सरसो आधा चमच चोटा चमच है जीरा और दोनों को अच्छे से चैटकने देते हैं अब इसमें डालेंगे हरी मीर्च हरी मीर्च आप अपने स्वात के हिसाब से लिए मेर्च अब ये एक प्याज है बड़ा साइज का प्याज जिसे हमने रफली काट लिए हैं चौरकोर में और ये एक छोटा सिम्ला मेर्च और एक टमाटर थोड़ा धनिया पत्ता अब हम इसे प्याज को ढाल दिंगे ये ज्यादे प्याज और सिम्ला में तो ज़्यादें नहीं भूना है इसके हमें टमाटर को भी डालना है अब हम इसमें डालेंगे त्वाद अनुसार नमक, नमक सूजी में भी पड़ा है, बस इस सारी सब्जियों के हिसाब से नमक पड़ेगा, नहीं तो नमक पीज हो जाएगा, ये थोड़ा सा अध्रक और लासन का पेस्ट है, आधा चमज, अब इसमें डालेंगे, आधा चमज जीरा पाउदर, आधा चमज धन्या पाउदर, फोड़ा सा काली मेज पाउदर, एक चुट्की, एक चुट्की लाल मेज पाउदर, इसे खोड़ा खोड़ा घूल लेंगे, ताकि मेरा जो मसाला है, इसे कच्छा पन हुकल लाए, एक दम से चटपठा बनाने के लिए है चा कर सकते हैं, अगर बीना सौस के बनाना चाहते हैं, तो भी ये बहुत ही चटपठा नस्ता होता है, अब ये सारे चीज भून चुका है, अब हम इसमें जुम रोल करके सूजी कर रखे हैं, इसे डाल देंगे, ये देख रहे हैं, कितना देखते ही मूँ में पानी आ रहा, इ वाओ, कितना बनियात तेश्टी है, मेरा नास्ता बिख रहा है, अच्छे से भून चुका है, अब हम इसमें डालेंगे हरी धन्या, वे देखें, मेरा एक ठाली वाला जो खा न, फोड़ा सखंदा हो चुका सा जादे, तो फोड़ा-फोड़ा खूल रहा है, और जो गरम- गरम हमें लपेटे हैं न, नहीं खुल रहा है, तो इससे आप ध्यान रखिएगा, गरम ही लपेटिएगा, तभी ये रोल बहुत बनिया बन करके रेडी होगा, अब हम बैस को कर देंगे बन, तो हम इस नास्ते को सर्थ करते हैं, बहुती स्वादिष्ट ये नास्ता है मेर जरूर ट्राइ किजिएगा, बहुत अच्छा लगेगा, यकीन मानी जरूर आपको अच्छा लगेगा, इतनी टेस्टी ये नास्ता होता है, तो ये लिजिए मेरा ये सुजी रोल बन करके एकदम से रेडी है, इतना टेस्टी है कि आप पस्ता मैगी जो भी आप नास्ते मे करके रेडी हुआ है, और इतना सारा नास्ता मेरा रेडी हुआ है, इतना ही सुजी में, अगर मेरा नास्ता आपको पसंद आया हो, तो लाइक, शेर और कमेंट जरूर कीजिएगा, सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा, तब तक के लिए बाई, थैंक्यू, फिर मिलते अगले विडियो में,